Hi everyone, welcome back to a new video. हमारी आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे HIMACHAL PRADESH GIRIRAJ NEWSPAPER के current affairs SEPTEMBER 2022 के। इसमें हमने दो एडिशंस को कवर किया है, एक जो थर्टी फर्स्ट अगस्त को आया था और दूसरा जो सेवन सितंबर को आया था। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो को। पहला करंट अफेयर है हमारा बल्क ड्रग फार्मा पार्क से रिलेटेड, जिसके बारे में हम डिटेल में भी पहले वीडियो बना चुके हैं। अगर आपने नहीं देखी है प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हो। बल्क ड्रग फार्मा पार्क कहां पर बनाया जा रहा है HIMACHAL PRADESH में? तो इसे बनाया जा रहा है ऊना जिला के हरोली में। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य यही है कि जो बल्क ड्रग्स हैं उनका घरेलू निर्माण किया जा सके, जिससे HIMACHAL PRADESH में दवा की सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। इसके साथ ही हम लोग जानते हैं कि लगभग पैंसठ प्रतिशत से ज्यादा हम लोग बल्क ड्रग्स को चीन से इंपोर्ट करते हैं, तो चीन पर भी हमने अपनी निर्भरता को कम करना है। इसके लिए जो वित्त पोषण दिया जा रहा है वो केंद्र सरकार से 90 और 10 के रेशो में दिया जा रहा है, क्योंकि हमें पता है कि HIMACHAL PRADESH को विशेष दर्जा प्राप्त है, तो इसलिए 90 और 10 के रेशो में इसे दिया जा रहा है। केंद्र सरकार ने इसके लिए जो बजट रखा है वो टोटल है 3000 करोड़ रुपए, जिसमें से 1000 करोड़ रुपए HIMACHAL PRADESH को मिलेंगे। इसके लिए जो भूमि सुनिश्चित की गई है ऊना के हरोली में वो है 1405 एकड़, लगभग 1200 करोड़ का करोड़ की लागत से ये प्रोजेक्ट बनेगा। और इसके लिए जो बिजली की जरूरत है वो है 100 से लेकर के 120 यूनिट तक। इसके लिए जो भी निवेशक बाहर से आएंगे, HIMACHAL PRADESH की सरकार उन्हें 3 रुपए प्रति यूनिट की दर से बिजली को प्रोवाइड करेगी। नेक्स्ट है, हाल ही में मुख्यमंत्री ने शिमला के रामपुर में हेलीपोर्ट का उद्घाटन किया। इसे किस योजना के तहत तैयार किया गया है, तैयार किया जा रहा है? तो इसे तैयार किया जा रहा है उड़ान योजना के तहत। उड़ान योजना यानी कि उड़े देश का हर नागरिक। उड़ान योजना के तहत HIMACHAL PRADESH में और भी हेलीपोर्ट्स बनाए जा रहे हैं, जैसे संजौली में, सोलन के बद्दी में, मंडी के कांगनीधार में और मनाली के सासे में। तो अभी हाल ही में मुख्यमंत्री ने शिमला के रामपुर में एक हेलीपोर्ट का उद्घाटन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, HIMACHAL PRADESH का जो पहला विश्वविद्यालय है उसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी 1970 में और ये है हमारा हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला। क्योंकि हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के बारे में एक लंबा सा आर्टिकल आया था, इसलिए इस क्वेश्चन को यहाँ पर मैंने इंक्लूड किया है। और दूसरा विश्वविद्यालय कहाँ पर बना है? दूसरा विश्वविद्यालय हमारा बना है जिला मंडी में। 1 अप्रैल 2022 को सरदार पटेल विश्वविद्यालय अपने अस्तित्व में आया, जिसका लोकार्पण 28 जून 2022 को हमारे मुख्यमंत्री द्वारा किया गया था। इस सरदार पटेल विश्वविद्यालय में 5 जिलों के जो कॉलेजेस हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हैं चाहे प्राइवेट हैं, वो आएंगे कांगड़ा, चंबा, कुल्लू, लाहौल स्पीति और मंडी के। अभी हाल ही में गवर्नर द्वारा रिलीज की गई बुक सुनीता जैन का रचना संसार, इसकी लेखिका कौन है? तो इसकी लेखिका है प्रियंका भारद्वाज। गवर्नर ने 3 बुक्स को रिलीज किया था, जिसमें एक ये हो गई सुनीता जैन का रचना संसार, दूसरी है हिमाचली जनजीवन जिसकी लेखिका है सरला कुमारी, तीसरी है जीवन अनंत खोज जिसकी लेखिका है गिरधा, जिसके लेखक हैं गिरधारी शर्मा। ही हमारे मुख्यमंत्री ने भी एक किताब सफरनामा का विमोचन किया, जिसके लेखक हैं डॉक्टर करमचंद।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पुराणों में वर्णित पर्वत राज हिमालय के पांच खंडों नेपाल, कुमांचल, केदार, जालंधर और कश्मीर में से हिमाचल का संपूर्ण क्षेत्र किसके अधीन था? तो ये था हमारा जलंधर के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या कितनी प्रतिशत है? तो ये है 25.19 प्रतिशत। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं अभी हाल ही में? तो ये बने हैं रामेश्वर सिंह ठाकुर और इन्हें हम बहुत बार डिस्कस भी कर चुके हैं पहले की दो वीडियो में। नेक्स्ट है, गुग्गा नवमी मेला किस जिले में मनाया जाता है जिसे हाल ही में जिला स्तरीय दर्जा देने की बात कही गई है? तो गुग्गा नवमी मेला मनाया जाता है शिलाई में और शिलाई है हमारा जिला सिरमौर में। अब इस मेले को जिला स्तरीय का दर्जा मिला है। नेक्स्ट है, हिमाचल में विद्युत क्षेत्र विकास कार्यक्रम के लिए निम्न में से किससे 1600 करोड़ की वित्तीय सहायता हमें मिल रही है? तो ये मिल रही है हमें विश्व बैंक से और ये विद्युत क्षेत्र विकास कार्यक्रम चलेगा पांच सालों तक, 2023 से 2028 तक। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि HPPCL और हिम ऊर्जा के माध्यम से लगभग 200 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन की क्षमता को स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट है, दूर दराज में स्वास्थ्य सेवाएं घर द्वार पर उपलब्ध करवाने के लिए कौन सी योजना आरंभ की गई है? तो इस योजना का नाम है मुख्यमंत्री मोबाइल क्लिनिक योजना। इस योजना के तहत आप लोगों को घर द्वार पर स्वास्थ्य सेवाएं प्रोवाइड करवाई जा रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मेडिकल डिवाइस पार्क को हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में बनाया जा रहा है? तो इसे बनाया जा रहा है नालागढ़ में। मेडिकल डिवाइस पार्क को केंद्र सरकार के उर्वरक और रसायन मंत्रालय द्वारा शुरू की गई प्रमोशन ऑफ मेडिकल डिवाइस परियोजना के तहत शुरू किया गया है। और इसका फायदा क्या है? यहाँ पर चिकित्सीय उपकरण बनाए जाएंगे। इसका मतलब मेडिकल डिवाइस पार्क को हम लोग इसीलिए बना रहे हैं ताकि जो चिकित्सीय उपकरण उद्योग हैं उनको बढ़ावा मिल सके। इसके लिए जो तकनीकी सहयोग हम लेंगे वो लेंगे एक इजरायली कंपनी से। फायदा इससे ये होगा कि लगभग 5000 करोड़ रुपए का निवेश इससे आएगा और 10,000 लोगों को रोजगार इससे मिल जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, उतराला होली सड़क के बनने से कांगड़ा और किस जिले के बीच में दूरी कम हो जाएगी? तो ये होगी कांगड़ा और चंबा के बीच में दूरी। उतराला आता है कांगड़ा में और होली आता है चंबा में। तो जलसू जोत से होकर के ये सड़क बन रही है। अभी अगर आप लोगों को होली से कांगड़ा जाना है उतराला में तो टोटल डिस्टेंस है 200 किलोमीटर। अगर ये सड़क बन जाती है तो ये डिस्टेंस रिड्यूस होकर के रह जाएगी 70 किलोमीटर। फायदा इससे एक तो ये होगा कि एक तो डिस्टेंस कम हो जाएगी, कम समय लगेगा। दूसरा यहाँ पर टूरिज्म बढ़ेगा, खास करके जो रिलीजियस टूरिज्म है, क्योंकि होली, भरमौर ये सारे रिलीजियस टूरिज्म के लिए जाने जाते हैं, ट्राइबल एरियाज हैं, तो यहाँ पर रिलीजियस टूरिज्म बढ़ेगा। क्योंकि इस एडिशन में जो सेकंड एडिशन है सेवन सितंबर वाला, इसमें जन आंदोलन के बारे में बहुत ही एक लंबा आर्टिकल आया हुआ था, तो मैंने कुछ एक जन आंदोलन को इसमें इंक्लूड किया है, कुछ एक क्वेश्चंस को डिटेल में तो नहीं, लेकिन सिर्फ जस्ट छोटे छोटे क्वेश्चंस को इंक्लूड किया हुआ है। तो पहला क्वेश्चन हमारा है, सुकेत जन आंदोलन जब हुआ था तो उस समय सुकेत के राजा कौन थे? तो ये थे राजा उग्रसेन। उस समय राजा उग्रसेन का जो वजीर था नरोत्तम, वो काफी ज्यादा अत्याचारी प्रशासक था और उसने कुछ एक ब्राह्मण परिवारों में दंड लगाया हुआ था। तो राजा के जो पुत्र थे रुद्र, उन्होंने भी इसका विरोध किया था। राजा ने फिर उसे हटा दिया था और उसकी जगह पर धुंगल को वजीर बना दिया था।
नेक्स्ट है अठारह में जब चंबा का किसान आंदोलन हुआ था तो उस समय चंबा रियासत का राजा कौन था? तो उस समय चंबा रियासत का राजा था राजा श्याम सिंह। यहाँ पर भी किसानों पर भूमि लगान का भारी बहुत ज्यादा बोझ था, इसीलिए ये आंदोलन किया गया था। नेक्स्ट है हमारा मंडी में किसान आंदोलन सन 1909 में किस राजा के शासनकाल में हुआ था? तो जब 1909 में ये किसान आंदोलन हुआ था तो उसमें राजा भवानी सेन वहां के राजा थे। नेक्स्ट है हमारा सिरमौर का पझौता किसान आंदोलन कब हुआ था? तो ये हुआ था 1942-47 में, उस समय पर द्वितीय विश्व युद्ध भी हो रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा डांड्रा आंदोलन किस जिले में हुआ था? तो डांड्रा आंदोलन हुआ था हमारा जिला बिलासपुर में। ये एक जन आंदोलन था जो भूमि बंदोबस्त के कारण 1930 को हुआ था। इस पर पुलिस ने बहुत सारे डंडे बरसाए थे, इसलिए इसका नाम डांड्रा आंदोलन पड़ा हुआ था। अब नेक्स्ट एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने 4 मार्च को विधानसभा में वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए कितने करोड़ का बजट पेश किया था? इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HIMACHAL PRADEsh का पहला ड्रोन पायलट स्कूल किस जिले में खोला जाएगा? तो ये जिला कांगड़ा में खोला जाएगा, कांगड़ा के शाहपुर में। ड्रोन्स को प्रमोट करने के लिए HIMACHAL PRADEsh ने गरुड़ योजना की शुरुआत भी की है। नेक्स्ट है, HIMACHAL PRADEsh के किन जिलों को ड्रैगन फ्रूट की खेती के लिए चुना गया है? तो इन्हें चुना गया है कांगड़ा और ऊना को। अब आप लोग मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में कि मॉन्क फ्रूट की जो खेती है HIMACHAL PRADEsh की किस जिले में की है सबसे पहली बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंगी थोपन पोवारी जल विद्युत परियोजना HIMACHAL PRADEsh के किस जिले से संबंधित है? तो यह है किन्नौर से संबंधित। अगला क्वेश्चन है, आजादी का अमृत महोत्सव के कार्यक्रमों के तहत अंतर्राष्ट्रीय साहित्य उत्सव का आयोजन HIMACHAL PRADEsh के किस शहर में हुआ? ये हुआ था शिमला में। नेक्स्ट है, हिमाचल में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर निर्मित किया जा रहा है? तो ये निर्मित किया जा रहा है मंडी में। मंडी में जो एक पर्टिकुलर जगह है जहाँ पर ये निर्मित किया जा रहा है उसका नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलासपुर में गोविंद सागर में डूब चुके रंग महल का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था 1900 ईस्वी में विजय चंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लारजी जल विद्युत परियोजना कितने मेगावाट की है? तो यह है 126 मेगावाट की। अब इसमें मैंने कुछ एक क्वेश्चंस अगस्त 2022 के इंक्लूड किए हैं, अगस्त 2022 के करंट अफेयर के giriraj newspaper के। इनका एक तरह से रिवीजन हो जाएगा आप लोगों का, क्योंकि हमने एक मंथली करंट अफेयर की वीडियो नहीं बनाई थी जिसमें हम लास्ट में रिवीजन करते हैं, तो मैंने इसी में इसका रिवीजन इंक्लूड किया हुआ है। तो रिवीजन का पहला क्वेश्चन हमारा है, आयुष वाटिका कैंपेन के अंतर्गत कितने स्कूलों का चयन, चयन किया गया है HIMACHAL PRADEsh में? तो आयुष वाटिका कैंपेन के अंतर्गत कुल 200 स्कूल चयनित किए गए हैं और आज़ादी के अमृत महोत्सव पर यह गवर्नमेंट ने शुरू किया था। नेक्स्ट है, HIMACHAL PRADEsh में दूसरी फूल मंडी कहाँ बनाई जाएगी? दूसरी फूल मंडी बनाई जाएगी जिला ऊना में, और पहली कहाँ है आप कमेंट सेक्शन में बताओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HIMACHAL PRADEsh के किस जिले के स्थानीय अस्पताल को कायाकल्प अवार्ड दिया गया है 2021-22 का? तो ये दिया गया है जिला कुल्लू के।
नेक्स्ट है हमारा हिमाचल प्रदेश फसल विविधीकरण परियोजना किस एजेंसी द्वारा समर्थित है? तो ये जैका जाइका यानी कि जापान इंटरनेशनल कॉपरेशन एजेंसी के द्वारा समर्पित है, समर्थित है। इसे आप डिटेल में देखने के लिए अगस्त 2022 का पार्ट टू देख सकते हो। अब आखिरी के जो तीन क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों के लिए हैं। एक तो सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना की आयु सीमा कितनी है, बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं और अब तो आप लोगों को इसका आंसर डेफिनेटली आना ही चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निःशुल्क दवाइयां प्रदान करने के लिए सभी सरकारी अस्पतालों और चिकित्सा महाविद्यालयों में जहां पर 800 से अधिक प्रकार की दवाइयां दी जा रही हैं वो किस योजना के तहत दी जा रही हैं? नेक्स्ट है हमारा, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के अंतर्गत कितनी आर्थिक सहायता राशि दी जा रही है? ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। इसे हमने अपने अगस्त 2022 के पार्ट में डिस्कस किया था। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ।